Good morning student, welcome to Navankur Digi lessons class. मैं Seema Sadh एक बार पुनः आपके बीच उपस्थित हूँ और आज आप मेरे साथ पढ़ेंगे क्लास सेवेंथ का सोशल साइंस। और सोशल साइंस में आज हम पढ़ेंगे अध्याय पाँच, जिसका नाम है मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में कर्तव्यों के बारे में जानेंगे। इसके पिछले वीडियो में हमने मौलिक अधिकार को समझा था, आज के वीडियो में हम समझेंगे कर्तव्यों के बारे में और महिलाओं के विशेष प्रावधान के बारे में। तो हम शुरुआत कर रहे हैं मूल कर्तव्य से। तो जानते हैं कि भारतीय संविधान के अनुसार भारतीय नागरिकों के कितने मूल कर्तव्य हैं और वह कौन-कौन से हैं। तो हम देखते हैं अधिकारों के साथ-साथ हमारे कुछ मौलिक कर्तव्य भी हैं। अपने कर्तव्य का निर्वाह करने से ही अधिकार सुरक्षित रहते हैं। मीन्स हम जब अधिकारों की बात करते हैं तो अधिकारों के साथ-साथ हमारे कुछ कर्तव्य भी होते हैं। तो भारतीय संविधान के अनुसार सभी भारतीय नागरिकों के दस मौलिक कर्तव्य भी हैं। हो सकता है ग्यारह भी हों, यहाँ पर थोड़ा सा मेरा कन्फ्यूजन है दस और ग्यारह के बीच में। तो आप हम कितने हैं ये तो एक बात की बात है, लेकिन वह कौन-कौन से हैं ये हमारे लिए खास है। तो हम और चूँकि हमारे जो कर्तव्य होते हैं वह हमारे अधिकारों से ही जुड़े होते हैं। अधिकारों की बात तो सभी करते हैं कि हमारा यह अधिकार है, हमारा वो अधिकार है। सब अधिकारों की बात करते हैं, कर्तव्य की बात कोई नहीं करता। अगर हमें अधिकार चाहिए तो हमें पहले अपने कर्तव्यों को भी अच्छे से निभाना पड़ेगा। तो हम देखते हैं कि हमारे कौन-कौन से मूल्य कर्तव्य हैं। तो पहला जो हमारा कर्तव्य है वह है कि प्रत्येक नागरिक द्वारा प्रत्येक नागरिक द्वारा भारतीय संविधान, राष्ट्र के आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय गान का आदर करना। मीन्स जो भारतीय नागरिक हैं उन सभी भारतीय नागरिकों का यह कर्तव्य है कि वह हमारे देश के जो आदर्श हैं, जैसे कि राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, राष्ट्रगान जनगण मन, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा और हमारी संस्थाएं, राष्ट्र के जितने भी हमारे आदर्श हैं, उन सभी राष्ट्रीय चीज़ों का वह सम्मान करें, उनका आदर करें। यह सभी नागरिकों का कर्तव्य है। हमारा दूसरा मूल कर्तव्य है अपनी स्वतंत्रता को मजबूत रखने के लिए राष्ट्रीय आंदोलनों को प्रेरित करने वाले आदर्शों का पालन करें। मीन्स हमारे देश की जो स्वतंत्रता है या आज़ादी है, इसको मजबूत रखने के लिए हम जो राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले आदर्श होते हैं, उनका हम पालन करें। तीसरा हमारा मूल कर्तव्य है भारत की संप्रभुता और अखंडता की रक्षा करना तथा उस ए, उसे एकता के सूत्र में बांधना। यानी तीसरा मूल कर्तव्य है कि भारत की संप्रभुता और अखंडता की रक्षा करना सभी भारतीय नागरिकों का कर्तव्य है और सबको एकता के सूत्र में बांधे रखना यह भी सभी की जिम्मेदारी है। चौथा हमारा मूल कर्तव्य है सभी देशवासियों को धर्म, भाषा, जाति एवं वर्ग से ऊपर उठकर राष्ट्रभक्त बनना चाहिए। मतलब हमारे देश के सभी नागरिकों का यह कर्तव्य है कि वह सिर्फ अपने बारे में ना सोचकर, अपनी भाषा के बारे में ना सोचकर, अपने धर्म के बारे में ना सोचकर, अपनी जाति के बारे में ना सोचकर और इन सब चीज़ों से ऊपर उठकर हमें राष्ट्रभक्त भी बनना चाहिए और राष्ट्रभक्त रहकर या राष्ट्रभक्त अपने आप को समझकर कार्य करना चाहिए। मीन्स राष्ट्रभक्त बनना चाहिए। जाति, भाषा, धर्म का भेदभाव को साइड में रखकर हमें राष्ट्रभक्त पहले बनना चाहिए, राष्ट्र को पहले रखना चाहिए। इसके बाद अगला है जो हमारा कर्तव्य वो है कि भाईचारे एवं एकता की भावना का विकास करें, संस्कृति और परंपराओं का महत्व समझें तथा उनकी रक्षा भी करें। मीन्स यह कर यह जो कर्तव्य है वह हमें यह सिखाता है कि सभी लोग आपस में एक दूसरे के साथ भाईचारे की भावना रखें या भाईचारे की भावना का विकास करें, संस्कृति और हमारी परंपराओं के महत्व को समझें और उनकी रक्षा भी करें। नेक्स्ट हमारा कि प्राकृतिक संपदा, जल, नदी, तालाब, वन्य प्राणियों की रक्षा करना तथा उन्हें संरक्षण प्रदान करना। मीन्स जो हमारी प्राकृतिक संपदाएं हैं, मीन्स प्राकृतिक जो चीज़ें हैं जिन्हें हमें प्रकृति ने निःशुल्क दिया है, जैसे कि हम नदी, तालाब, वन्य प्राणी, इन सभी की रक्षा करना, इन सभी को सुरक्षा प्रदान करना भी हमारा कर्तव्य है। अगला, वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं मानवता की भावना को बढ़ावा देना। मीन्स जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण बनाए रखना और मानवता की भावना को भी सुरक्षा प्रदान करना। नेक्स्ट है, हिंसा से दूर रहकर सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना। हिंसा मीन्स होता है लड़ाई झगड़ा। तो सभी नागरिकों का यह कर्तव्य है कि वह लड़ाई झगड़े से दूर रहकर जो सार्वजनिक संपत्ति, सार्वजनिक मीन्स सरकारी संपत्ति, इनकी रक्षा करें या इनकी, इन्हें सुरक्षा प्रदान करें। नेक्स्ट है राष्ट्रहित में बढ़ चढ़कर भाग लेना। मतलब जो चीज़ें राष्ट्रहित में हैं, जिनसे राष्ट्र की सुरक्षा है या राष्ट्र की भलाई है, ऐसी चीज़ों में बढ़ चढ़कर भाग लेना। नेक्स्ट है, इसके अलावा हमारे कुछ और भी कर्तव्य हैं, जैसे कि ईमानदारी को बढ़ावा देना और भ्रष्टाचार को रोकना। अगला, कानून का पालन करना। मीन्स ईमानदारी को बढ़ावा देना चाहिए और अगर कहीं पर भ्रष्टाचार हो रहा हो या कोई व्यक्ति भ्रष्टाचार में लिप्त है तो उसे रोकने की कोशिश करना चाहिए। और जो हमारा देश का कानून है, उस कानून का सभी को पालन करना चाहिए, उसमें विश्वास रखना चाहिए। नेक्स्ट है, मताधिकार का उचित प्रयोग करना। चूँकि मैंने पिछले वीडियो में भी मताधिकार की बात की थी, मताधिकार मीन्स वोट डालने का अधिकार। तो ये जो हमारे देश के कानून ने सभी भारतीय नागरिकों को, जिनकी उम्र 18 साल हो जाती है, उन्हें वोट डालने का अधिकार दिया गया है और वोट के ज़रिए अपने देश की सरकार चुनने का अधिकार है। तो ये जो मताधिकार है, इसका प्रयोग बड़े ही सोच समझ कर करना चाहिए, मतलब ऐसे ही नहीं करना चाहिए, उचित प्रयोग करना चाहिए। सार्वजनिक पदों जनता के हित में सदुपयोग करना चाहिए। जो सरकारी नौकरी में है या जो सरकारी नौकरी करते हैं, उन लोगों की यह ज़िम्मेदारी है कि वह अपने पदों का उपयोग जनता के हित में करें, उनका सदुपयोग करें। अपने ग्राम, नगर के सार्वजनिक हितों के कार्यों में सहयोग प्रदान करना और असहाय लोगों की मदद करना भी हमारा कर्तव्य है। तो स्टूडेंट्स, इस तरह हमने यहाँ पर मूल कर्तव्य को जानने की कोशिश की थी और अब हम जानेंगे कि भारतीय संविधान के अनुसार महिलाओं हेतु विशेष प्रावधान क्या-क्या है। तो स्टूडेंट्स, मैंने आपसे पिछले वीडियो में मौलिक अधिकारों की बात की थी, चूँकि छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं प्रत्येक भारतीय नागरिक को, और इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं मूल कर्तव्यों की। तो जो मूल अधिकार हैं और मूल कर्तव्य हैं, वह महिला एवं पुरुष दोनों के लिए हैं। महिला और पुरुष दोनों के लिए मूल कर्तव्य हैं और दोनों के लिए मूल अधिकार दिए गए हैं। लेकिन यानी अधिकार और कर्तव्य में महिला पुरुष दोनों एक समान हैं, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान। तो जो हमारा देश का कानून है, भारतीय संविधान, उसमें महिलाओं के लिए कुछ विशेष रियायतें दी गई हैं या विशेष प्रावधान किए गए हैं। तो हम जानते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से विशेष प्रावधान हैं। भारतीय संविधान द्वारा महिलाओं के लिए निम्नलिखित ये प्रावधान हैं या ये प्रावधान किए गए हैं। पहला है कानून के समक्ष लिंगीय समानता। मीन्स कानून के समक्ष लिंगीय समानता का मतलब होता है कि कानून की नज़र में महिला है इसके लिए या इस आधार पर उसके साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। महिला होने के नाते कानून के आधार कानून उससे भेदभाव नहीं करेगा, उसके साथ कोई भी आ, उसको न्याय देने में उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो कानून की नज़र में महिला और पुरुष दोनों एक समान हैं। अगला है कि महिलाओं के विकास हेतु राज्य सरकारों को सकारात्मक विभेद का प्रावधान है, जैसे कि राज्य सेवा आयोग में आयु सीमा की छूट, रोजगार के समान अवसर एवं समान कार्य के लिए समान वेतन, पंचायत और नगर पालिकाओं में सीटों का आरक्षण। इसका अर्थ यह है कि महिलाओं के विकास हेतु यानी महिलाओं की उन्नति करने के लिए, उन्हें विकसित करने के लिए राज्य सरकारों को सकारात्मक रवैया अपनाना पड़ेगा, उनके लिए सकारात्मक कार्य करने पड़ेंगे, ऐसा प्रावधान हमारे संविधान में है। और जैसे कि राज्य सेवा आयोग में आयु सीमा में छूट देना, मतलब राज्य से राज्य सेवा आयोग में की जो सर्विस होती है उसमें महिलाओं के लिए पुरुषों की अपेक्षा उम्र में छूट दी गई है। कि फॉर एग्ज़ाम्पल यदि महिलाओं की सॉरी यदि पुरुषों को 40 साल की एज है तो महिलाओं को उससे 45 साल की एज, तो महिलाओं को पाँच साल पुरुषों की अपेक्षा अधिक दिए गए हैं, यानी महिलाओं के लिए ये जो पाँच साल का अंतर है ये रियायत है। आगे है रोजगार के समान अवसर, यानी रोजगार प्राप्त करने के लिए पुरुषों के समान उन्हें बराबर अवसर दिए जाएंगे और महिला एवं पुरुष यदि दोनों एक सा कार्य करते हैं तो दोनों के लिए एक सा वेतन मिलेगा, यानी समान कार्य के लिए समान वेतन। मीन्स महिला और पुरुष दोनों एक ही काम करते हैं तो दोनों के लिए वेतन एक सा मिलेगा, ऐसा कानून में प्रावधान किया गया है। और इसके अलावा पंचायत नगर पालिकाओं की सीटों में यानी पंचायत के चुनाव और नगर पालिकाओं के चुनाव में उनके लिए आरक्षण मीन्स छूट दी गई है।
अगला है, कार्य के लिए उपयुक्त और मानवीय वातावरण प्रदान करना और प्रसूति लाभ सुनिश्चित करना। मीन्स जहाँ पर महिलाएँ काम करती हैं, जहाँ पर वह काम करती हैं, चाहे कोई ऑफिस हो या कोई शैक्षणिक संस्थान हो, एक्स वाई जेड कोई भी जगह हो, तो उनके लिए ऐसी व्यवस्था करना कि उन्हें मानवीय वातावरण जैसा लगे, मतलब उनको सुरक्षा मिलनी चाहिए और सभी चीज़ों का वहाँ पर सुविधा होनी चाहिए। तो महिलाओं के लिए जहाँ वह काम करें उसके लिए एक अच्छे वातावरण की व्यवस्था करना। और इसके अलावा ऐसी भी व्यवस्था हमारे कानून में की गई है कि अगर महिलाएँ प्रसूति मीन्स जब महिलाएँ माँ बनती हैं या महिलाओं तो उसके लिए मैटरनिटी लीव की व्यवस्था की गई है। इसके लिए छः महीने की छुट्टी या उनको अवकाश दिया जाता है। तो और ऐसी स्थिति में महिलाओं के लिए विशेष छूट देने का प्रावधान भी किया गया है। नेक्स्ट है, महिलाओं के समान या महिलाओं के सम्मान के विरुद्ध गतिविधियों को रोकना। मीन्स अगर महिलाओं के सम्मान के विरुद्ध या महिलाओं के सम्मान के विरुद्ध कोई गतिविधियाँ हो रही हैं जिनमें महिलाओं का सम्मान कम हो रहा है या उनका सम्मान नहीं होता है, तो ऐसी गतिविधियों को रोकना। इसके अलावा सार्वजनिक स्वास्थ्य की सुविधाएँ बेहतर बनाना, यानी सरकारी स्वास्थ्य सुविधाओं की बेहतर यानी अच्छी व्यवस्था करना और पोषण के स्तर में सुधार लाना। मीन्स सरकार की तरफ से जो स्वास्थ्य केंद्र बनाए गए हैं या जो सरकारी हॉस्पिटल हैं उन पर महिलाओं के लिए अच्छी व्यवस्थाएँ करना और उनके पोषण का भी पूरा ध्यान रखना। नेक्स्ट है और लास्ट है, कमज़ोर वर्ग की महिलाओं के शैक्षणिक व आर्थिक हितों को बढ़ावा देना। तो स्टूडेंट्स, कमज़ोर वर्ग कमज़ोर वर्ग में आते हैं एस सी, एस टी और ओ बी सी, लेकिन जो सबसे कमज़ोर वर्ग में है वो एस सी और S T. S C means schedule caste, S T means schedule tribe means अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति। तो इन वर्गों की महिलाओं के लिए शिक्षा की व्यवस्था करना और इनके आर्थिक हितों को बढ़ावा देना। मीन्स अगर वंचित वर्गों की महिलाएँ हैं तो इनके लिए शिक्षा की व्यवस्था करना, साथ-साथ इनकी आर्थिक असमानता है उसे भी दूर करना, यह भी भारतीय संविधान में प्रावधान किया गया है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने जाना कि महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान कौन-कौन से थे। तो इस वीडियो में हमने मूल अधिकार, सॉरी मूल कर्तव्य और महिलाओं हेतु विशेष प्रावधान को समझने की कोशिश की थी। Thanks for watching.